तो दो कौरी की एक्टिंग आप लोगों ने देख ली, बिल्कुल दो कौरी की फिल्म बनी है राधे। ऐसी एक्टिंग और उनकी ऐसे एक्टिंग जो एक्सपेक्टेशन उनके फैंस लोगों ने करी थी वो पूरी तरह से इस फिल्म में खरी नहीं उतरी हैं सलमान खान। और आपको बता दें कि इस फिल्म की कहानी नी कहानी तो है ही नहीं इस फिल्म में, बस यही पुरानी घिसी पिटी कहानी जो पुराने रीति रिवाजों से चलती आ रही है कि हाँ इतना बढ़ गया है, वसूली गैंग बढ़ गया है, ड्रग्स माफिया बढ़ गया है, अब फिर एक सिंघम नहीं तो सूर्यवंशी नहीं तो फिर एक अब नया राधे वो आएगा और पूरे जो भी सिस्टम में जो भी यहाँ पे बुराई हो रही है, कुरीतियाँ हो रही है, उसको वही ठीक करेगा। यानी वहाँ के राइटर लोगों के लिए इससे अलावा इससे ज़्यादा कुछ नहीं इनके दिमाग में आता है। और इनके तो पुराने फंडे हैं और ये भी हैं कि कोई बड़ी फिल्म की या तो रीमेक करेंगे या तो फिर साउथ फिल्म की ले लो या तो हॉलीवुड की ले लो, और नहीं हुआ तो इन दोनों को मिक्स करके एक फिल्म बना दो। जी हाँ, अभी सबसे बड़ी और ब्रेकिंग खबर ये आ रही है कि दूसरे नंबर पे ट्विटर पे ट्रेंड कर रहा है। क्या ट्रेंड कर रहा है कि राधे फिल्म का बहिष्कार करो। ये पूरी तरह से सुशांत एसएसआरियंस फैंस के लिए एक बहुत बड़ी खबर है और बहुत ब्रेकिंग खबर है। ट्विटर पे जिस तरह से ट्रेंड हो रहा है कि इस फिल्म का पूरी तरह से बहिष्कार होना चाहिए, अभी एसएसआर की जिस तरह से इंसाफ की आवाज़ उठ रही थी उन सारे लोगों को इंसाफ नहीं मिला और ये फिल्म लेकर के आ गए। और सलमान खान की फिल्म इतनी बुरी तरीके से पिट रही है, अभी ज़्यादा देर नहीं हुआ, कुछ ही घंटों पहले इस फिल्म का प्रीमियर हुआ है और इतनी तेज़ी से ट्विटर पे ये बातें ट्रेंड कर रही है, ये कहना मुश्किल है कि इस फिल्म को खरी उतर पाएगी और बहुत ही बुरी तरह पिटने वाली है फिल्म। जिस तरह से सोशल मीडिया पर लोगों ने इस फिल्म को ट्रोल करना शुरू कर दिया है और थिएटर में लाने की बात हो रही थी, लेकिन ऐसी सिचुएशन में थिएटर में लाएंगे भी तो कैसे लाएंगे, इतना कोरोना और वायरस की जो अभी हवा हवाई चल रही है और ऐसे में इतना रिस्क लेकर के कोई फिल्म देखने क्यों जाएगा। बहुत सारे लोगों ने बहुत तरह की बात कही सलमान खान को कि इतना ज़्यादा एज हो गया और अभी तक 25 साल की उम्र के साथ आप एक्ट्रेस के साथ काम कर रहे हैं। बहुत सारे बॉलीवुड इंडस्ट्री में ऐसे ऐसे एक्टर हैं जो स्ट्रगल कर रहे हैं, उन लोगों को दो ना काम। और एक अवधि होता है, एक टाइम होता है, अरे गवर्नमेंट जॉब भी करता है तो एक टाइम होता है कि हाँ इतने टाइम तक मुझे जॉब करना है, उसके बाद फिर उसके बाद घर बैठ जाना है। लेकिन आपको तो रिटायर करना ही नहीं है, आप तो 80-90 साल के भी हो जाएंगे तो मुझे लगता है कि उस समय भी दिशा पाटनी जैसे कोई एक्ट्रेस आ जाएंगी, उनके साथ भी यही घिसी पिटी कहानी आप लेकर के आ जाओगे और पब्लिक को फिर से आपको झेलनी पड़ेगी। मुंबई में इतनी सारी बड़ी बड़ी गायक हैं, लेकिन लुलिया जैसी ही इनको गायक चाहिए अपनी फिल्मों में। तो ये सारी चीज़ें नेपोटिज्म को दर्शाती हैं कि आपके पास कला रहे ना रहे, लेकिन आपको मैं अपनी फिल्मों में काम ज़रूर दूंगा। दोस्तों ट्विटर पे ट्रेंड दूसरे नंबर पे तो कर रहा है कि राधे फिल्म का बहिष्कार करो। और इस फिल्म को लेकर के एक और विवाद ये आया है कि अभी सलमान खान ईदी पे ईद तो देने वाले थे, लेकिन उनके फैंस उनसे ही नाखुश हो गए, मायूस हो गए कि जैसा कमिटमेंट भाई ने करा था वैसी फिल्म तो बना करके दी नहीं। अब उसके बाद इस फिल्म का लेकर के एक और विवाद ये आई है कि ये हैं मुसलमान और फिल्म में इन्होंने अपने नाम को रखा है राधे, तो पूरी तरह से ऐसा कहा जा रहा है कि हिंदू धर्म के हिंदू विचारों को ठेस पहुंचाने का आरोप लगा है सलमान खान के ऊपर। सुशांत के फैंस पूरी तरह से बॉलीवुड को लेकर के और उनकी फिल्मों को लेकर के इतना ज़्यादा गुस्सा और आक्रोश है, कहीं ना कहीं ये दर्शाती है कि जब तक एसएसआर को इंसाफ नहीं मिल जाता शायद सारे फिल्मों की स्थिति यही होगी, क्योंकि जितने भी बैक टू बैक मूवी आ रहे हैं वो सारे लोग एसएसआरियन, एसएसआर के फैंस, मैं बता दूं कि करोड़ों से ज़्यादा एसएसआर के फैंस अभी इस भारत देश में और भारत देश से बाहर भी हैं। ऐसी स्थिति में ये लोग जब तक एसएसआर को इंसाफ नहीं देते हैं तो लगता है कि पूरा गुस्सा जो है वो फिल्मों पे ही निकलने वाला है। तो हमें यही लगता है कि जितने भी बॉलीवुड के इंटरटेनर हैं उन लोगों को अपील करनी चाहिए कि एसएसआर को जल्द से जल्द इंसाफ मिले ताकि उनकी फिल्में और उनका रोज़गार पहले की तरह कुछ हद तक सही हो जाए। हालांकि इन सारे मुद्दों पे आपकी क्या सोच है, आपकी क्या विचार है, अपनी विचार ज़रूर व्यक्त करें। तो आज के लिए बस इतना ही।